गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपके अब तक के सपोर्ट के लिए, बहुत इंस्पायरिंग कमेंट्स के लिए थैंक यू वेरी मच। आज का वीडियो जो है एक थोड़ा सा फॉलो अप टाइप का वीडियो है of our turtle trading system, जो हमने पिछले दो वीडियोस में डिटेल में डिस्कस किया है। मेरी रिक्वेस्ट है, आपने अगर वो वीडियोस नहीं देखे तो पहले प्लीज़ जाके ये दो वीडियोस ज़रूर देखें, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में पूरा स्टोरी एक्सप्लेन किया है कि Turtle Trading System क्या था, कैसे स्टार्ट हुआ, किसने स्टार्ट हुआ, क्या उसके बेसिक रूल्स थे, और पार्ट टू में हमने थोड़ा सा उसको प्रैक्टिकली चार्ट पे अप्लाई करना सीखा है। ये हमारा स्कैनर था System 1 का, जो हमने साथ में बनाया था लास्ट वीडियो में। कुछ स्टॉक्स आए हैं यहाँ पे, मैंने कुछ चेंजेस किए हैं स्कैनर में। चेंजेस मुझे इसलिए करने पड़े क्योंकि आप में से कुछ फ्रेंड्स ने मुझे Twitter पे कुछ स्टॉक्स के नाम भेजे, जिनको देखने के बाद मुझे लगा कि शायद हमें स्क्रीनर में कुछ और फिल्टर ऐड करने चाहिए, तो मैंने कुछ फिल्टर ऐड किए हैं। आप देख सकते हैं मैंने मार्केट कैप ऐड किया है टेन थाउजेंड करोड़ से ऊपर, यानी कि हम हाईली लिक्विड या लार्ज कैप स्टॉक की बात करेंगे। प्लस मैंने वॉल्यूम फाइव लाख कर दिया है, ए डी एक्स मैंने ऐड किया है और A D X D I positive add किया है। इससे हम मैंने आर एस आई भी ऐड किया है, इससे हमें कुछ और फ़ायदा होगा। कुछ स्टॉक्स आए हैं यहाँ पे, हम इन स्टॉक्स को अब जाके देखते हैं। सभी लार्ज कैप कंपनीज हैं, बहुत बढ़िया वॉल्यूम आया है, तो इनको अब हम ज़रा ट्रेडिंग व्यू पे एक बार रिव्यू करते हैं। पहला स्टॉक है Redington India, मेरा पोर्टफोलियो स्टॉक है। एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ, रेडिंगटन स्टॉक्स में जाते हैं, Redington India लिमिटेड चार्ट खोल लेते हैं। हमें दिख रहा है यहाँ पे एक ब्रेकआउट सा जैसा सा। अच्छा, एक काम करते हैं, मेरे कुछ पर्सनल इंडिकेटर्स में, माई स्क्रिप्ट में मेरे खुद के कुछ पर्सनल इंडिकेटर्स हैं। एक इंडिकेटर का नाम है Turtle की पोटली और एक है मल्टीपल एस एम एन चैनल। मैं इनको यहाँ पे प्लॉट कर लेता हूँ। फॉर द मोमेंट हम इसको छुपा देते हैं। Turtle की पोटली सेट है System 2 पे, मैं इसको System 1 पे सेट कर देता हूँ। आप इसको लेके परेशान नहीं हो, आपको जो मैंने सिस्टम जो लास्ट वीडियो में सिस्टम समझाया आप वैसे ही यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने अपनी सहूलियत के लिए बनाया हुआ एक इंडिकेटर जो मुझे क्विकली बता देता है कहाँ पे ब्रेकआउट है और क्या स्टॉप लॉस और टारगेट लेवल्स हैं as per our turtle trading system. यहाँ पे हमें दिख रहा है लेटेस्ट ब्रेकआउट आया है थ्री फोर्टी सिक्स फोर्टी फाइव पे, जिसके हिसाब से स्टॉप लॉस होगा। फर्स्ट स्टॉप लॉस है हमारा थ्री ट्वेंटी का दिख रहा है, जहां तक मुझे समझ आ रहा है three twenty dot four. Second stop loss है तीन सौ पाँच रुपये का। इसी तरह ये हमें कुछ टारगेट्स बता रहा है, पर क्या ये ब्रेकआउट सही है? देखो, कुछ दिन पहले भी ब्रेकआउट आया था और उससे भी कुछ दिन पहले ब्रेकआउट आया था। और एक बार ये जो मेरा इंडिकेटर है ये क्या बताता है कि अगर एक बार ब्रेकआउट आ गया है तो फिर वो जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाएगी वो आपको बार बार ब्रेकआउट आपके स्कैनर पे आता रहेगा। तो हमें क्या होना है कि अगर एक बार ब्रेकआउट आया तो उसके बाद वाले ब्रेकआउट्स पे ट्रेड नहीं करना है।
प्लस हमें देखना है कि क्या अगर हम 20 डेज वाले सिस्टम पे काम कर रहे हैं तो हमें देखना है कि क्या पिछले 20 डेज में कोई ऑलरेडी ब्रेकआउट आ चुका है। अगर ऑलरेडी कोई ब्रेकआउट आ चुका है तो it's part of the previous breakout, इसलिए हम उसको छोड़ देते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ से एक डेट रेंज पकड़ते हैं। यहाँ लास्ट ब्रेकआउट आया था 22 डेज पहले, तो it's a valid breakout in that sense, हम इसको मान लेते हैं कि ठीक है, ट्रेड किया जा सकता है। लास्ट 10 डेज का लोएस्ट लो क्या है हम देख लेते हैं। लास्ट 10 डेज का लोएस्ट लो है ये वाला, तो ये 10 डेज का लोएस्ट लो है। हाईएस्ट हाई क्या है जिसको ब्रेकआउट किया, 20 डेज का हाईएस्ट हाई निकाल लेते हैं। ये आपका हाईएस्ट हाई होगा ये वाला जिसका अभी ब्रेकआउट आया है। नाउ द क्वेश्चन इज, क्या ये ब्रेकआउट हमें ट्रेड करना चाहिए, क्या ये एक ट्रेडेबल ब्रेकआउट है? तो काम करते हैं, पहले इसको हटा देते हैं। अब आप इसको नॉर्मली देखो बिना किसी इंडिकेटर के। एक हमने बहुत ही बेहतरीन वीडियो बनाया है जो कि आपको फॉल्स ब्रेकआउट्स या थोड़े से कमजोर ब्रेकआउट से बचाने में हेल्प करता है। प्लस कुछ चीज़ें होती हैं जो सिर्फ एक्सपीरियंस से आती हैं, आपको चार्ट को देख के समझ आता है कि ये मुझे ट्रेड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मैं आपकी जगह होता तो मैं क्या करता, मैं ये सोचता कि एक रेजिस्टेंस मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, मैं इसको, इसको भी ब्रेकआउट का वेट करता क्योंकि बहुत ही पास है, बहुत पीछे होता तो मैं शायद इग्नोर कर देता, मुझे लग रहा है यहीं पे है। प्लस एक और चीज़ जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है ना, वो ये है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ये जो था आरएसआई यहाँ पे बहुत ऊपर है और यहाँ पे प्राइस तो वहाँ ऑलमोस्ट वहाँ आ गया, अभी इसने ब्रेकआउट नहीं दिया है, डबल टॉप पूरा बनेगा तब हम आरएसआई कंपेयर करें। हो सकता है ये प्राइस जब इसके ऊपर जाए तो आरएसआई यहाँ पे भी आ जाए। तो हमें जल्दी क्या है, लेट्स वेट फॉर इट ना, हमें कंफर्म हो जाएगा जब ये प्राइस इस लेवल को ब्रेक करेगा और वहां से अगर एक भी कैंडल नीचे बना तो आरएसआई नीचे एक नया स्विंग हाई बना देगा, हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे डाइवर्जेंस है कि नहीं। अगर डाइवर्जेंस है तो हम इग्नोर कर देंगे, अगर डाइवर्जेंस नहीं है तो बहुत बढ़िया ब्रेकआउट है। रेडिंगटन तो वैसे भी बहुत बढ़िया स्टॉक लगता है मुझे पर्सनली, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं, Tata Consumers. Tata Consumer आज तो सब अच्छे स्टॉक्स आए हैं, सब मेरे फेवरेट स्टॉक्स हैं। टाटा कंज्यूमर्स पे आ जाते हैं। My goodness, look at this candle, ये तो देख के ही ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा मोमेंटम आ गया है। ज़रा अपनी Turtle की पोटली लगा लेते हैं यहाँ पे, बहुत बढ़िया, एग्जैक्टली यहीं पे एक ब्रेकआउट दे रहा है। आठ सौ सात रुपये पे बाय करने को बोल रहा है, सात सौ इकहत्तर का फर्स्ट स्टॉप लॉस है, सात सौ पैंतालीस का सेकंड स्टॉप लॉस है। डेट रेंज लगा लेते हैं, क्या 20 डेज पहले ऑलरेडी कोई ब्रेकआउट आया था? लास्ट ब्रेकआउट 23 डेज पहले था जो कि चला भी नहीं था, तो पूरे चांसेस हैं अगर आपने Turtle Trading System के रूल्स ठीक से देखे हैं और आपको याद हो तो इसमें होता है कि कंसेक्यूटिव ब्रेकआउट्स को इग्नोर करना होता है। देखो लास्ट ब्रेकआउट यहाँ आया था जो कि अच्छा चला, उसका नेक्स्ट आपको इग्नोर करना था और अब फिर से एक ब्रेकआउट आया है और ब्रेकआउट भी काफ़ी कन्विंसिंग लग रहा है। आप ये दो बड़ी कैंडल्स देख रहे हैं, दो वॉल्यूम वाली बड़ी बार्स देख रहे हैं, तो वो थोड़ा कन्विक्शन दे रही है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ये हमारे लेवल्स हैं, ये लेवल्स कैसे निकालते हैं मैंने अपने सेकंड वीडियो में बहुत डिटेल में समझाया है। Two into A T R, four into A T R, six into A T R, आप जो जिससे आप कन्विंस्ड हो, आप one into A T R, one three five seven nine जो आप टारगेट से आए, और अपने हिसाब से, और ATR भी नहीं लेना। अगर आपको लग रहा है फिबोनाची आप ज़्यादा अच्छे से समझते हैं, उससे आप टारगेट ज़्यादा अच्छे से निकाल पाते हैं, तो आप फिबोनाची लेवल से निकालें। मैं मल्टीपल्स ऑफ ATR को यूज़ करता हूँ टारगेट और स्टॉप लॉस के लिए, क्योंकि मुझे Turtle Trading System में बिलीफ है, मुझे पूरा भरोसा है और मैं, मैंने बहुत टेस्ट भी किया है इसको। कुछ चीज़ें हमें कॉमन सेंस से और एक्सपीरियंस से अप्लाई करनी होती हैं before we actually trade take the trade. जैसे कि हमने अपनी रेडिंगटन वाले एग्जांपल में देखा, Turtle Trading System पे ब्रेकआउट आया है, लेकिन मैं फिर भी वो नहीं ट्रेड करूंगा क्योंकि मैं कन्विंस नहीं हूँ बाकी चीज़ों को लेके। चलो तो अब वापस Tata Consumer की बात करते हैं। ये ब्रेकआउट आया, ट्वेंटी डेज का आया, हम देख लेते हैं लास्ट टेन डेज का लोएस्ट लो है, ये है लोएस्ट लो, और इसने ये बता दिया स्टॉप लॉस है। अब एक काम करते हैं, नेकेड आई से देखते हैं, इसको छुपा देते हैं। Now you look at this, does it look convincing? Absolutely, मुझे तो बहुत कन्विंसिंग लग रहा है। लेकिन एक चीज जो है वो हमें और देखनी चाहिए कि कितनी बड़ी कैंडल बनी है। ये कैंडल है लगभग 4.78%। इस कैंडल के हाई को ब्रेक होने देते हैं, ठीक है। मुझे डाइवर्जेंस नहीं दिख रहा है तो मैं कन्विंस्ड हूं। आप नीचे देखें, डाइवर्जेंस नहीं है। जो लास्ट हाई बना था या ये जो बना था, जितने भी स्पाइक्स बने थे उन, अभी का आरएसआई उन सबसे ऊपर है, तो उस सेंस में आई एम कन्विंस्ड, ठीक है, कि ये चलेगा, ये चलना चाहिए। लेकिन इतनी बड़ी कैंडल के बाद कभी-कभी थोड़ा सा रिट्रेस हो जाता है स्टॉक। तो अगर इसका हाई ब्रेक कर जाता है अच्छे से, कन्विंसिंगली हाई ब्रेक करके नेक्स्ट कैंडल इसके हाई के ऊपर क्लोज हो जाती है, तो और थोड़ा कन्विक्शन आ जाएगा। हमें कौन सा जल्दी है, राइट? हमारे पास तो बहुत सारे स्टॉक्स हैं और डेली कुछ ना कुछ स्टॉक्स आते ही रहते हैं। एल एन टी, वाह बहुत बढ़िया है। एल एन टी को उठा के देखते हैं। एल एन टी, वाह बहुत बढ़िया। अगर आप बिना किसी इंडिकेटर या टोटली पोटली इंडिकेटर के भी देखें तो आपको दिखता है कि एक बहुत अच्छे ब्रेकआउट पे खड़ा हुआ है स्टॉक और बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है अब उसने। अगर आप इन शेप्स को कुछ बोलते हैं, देखो बहुत सारे लोग इन शेप्स को बहुत सारे नाम देते हैं। कोई इसको हेड एंड शोल्डर्स बोलेगा, कोई इसको कप विद हैंडल बोलेगा, हम उधर नहीं जाते, ठीक है। तो हम चलते हैं डेली चार्ट पे वापस। यहाँ ब्रेकआउट आया है, ये 20 डेज का ब्रेकआउट वैसे भी दिख रहा है हमें, और मुझे लग रहा है शायद 55 डेज का ब्रेकआउट भी होगा। लेट्स अप्लाई आवर टर्टल की पोटली। ये ब्रेकआउट आया है, यहाँ पे आया है, अब हमें क्या करना है, अगर आप इसको देखें, डेट रेंज निकालते हैं, यहाँ से जहाँ ब्रेकआउट आया वहाँ से लास्ट ब्रेकआउट था 16 डेज पहले, तो हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे। मतलब आप कर सकते हैं, मैं नहीं करूंगा, मेरा एक्सपीरियंस कहता है इसको इग्नोर कर दो, क्योंकि ये ब्रेकआउट इसी का पार्ट है, इसी ब्रेकआउट का, क्योंकि ये ब्रेकआउट अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ। देखो इसका स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हुआ है और अभी तक ये कंटिन्यू कर रहा है। उससे पहले जो ब्रेकआउट आया था देखो सक्सेसफुल नहीं था, उसके बाद अब जो ब्रेकआउट आया है ये अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, तो आई will avoid. But अगर आप Turtle Trading System को हटा दो, ठीक है, और इसको नॉर्मली देखो तो ये बहुत बढ़िया ब्रेकआउट है अगर आप मुझसे पूछो पर्सनली, क्योंकि ये टू कैंडल का सेटअप बहुत बढ़िया टू कैंडल का सेटअप है। यहाँ पे बहुत टू बुलिश कैंडल बनी हुई है, बहुत हिस्टोरिकल लेवल पे ब्रेकआउट हुआ है, अच्छे उसके साथ ब्रेकआउट हुआ है। यहाँ से मुझे डाइवर्जेंस भी नहीं दिख रहा है, बट आज हम Turtle Trading की बात कर रहे हैं इसलिए इस पे बात नहीं करते हैं, ठीक है। Siemens, Siemens अगेन बहुत अच्छी कंपनी है Siemens. My goodness, look at this candle. मैं तो वैसे ही अवॉइड कर देता हूँ इस तरह की <laughs> कैंडल्स देख के ही, क्योंकि जब इतना रनअप हो जाता है ना तो मैं, मुझे लगता है प्राइस के पीछे नहीं भागना चाहिए। आई विल वेट फॉर, अगर आप मुझसे पर्सनली पूछो तो I will wait for this stock to come back to this level. इस लेवल पे पुल बैक आने दो इसका, पर्सनली मेरा ओपिनियन है। आज हम दूसरी चीज़ों की बार बार बात कर रहे हैं, let's focus on turtle trading system. Turtle trading system के हिसाब से ये ब्रेकआउट नहीं आया है, ठीक है। लास्ट ब्रेकआउट आया था यहाँ पे और फिर उसके बाद यहाँ तक उसने दिया, उसके बाद वो ख़त्म हो गया, उसके बाद फिर एक ब्रेकआउट आया जो कि अवॉइड करना था, फिर लेकिन और उसके बाद मेरे पोटली इंडिकेटर के हिसाब से ये ब्रेकआउट नहीं है। देखो इस इंडिकेटर में मैंने बहुत सारी दूसरी कोडिंग की हुई है पीछे, तो और भी कुछ चीज़ें चेक करता है, उसके हिसाब से ये ब्रेकआउट नहीं है तो ये ब्रेकआउट नहीं है। हो सकता है शायद indicators are not in rightly placed, ठीक है, लेट्स सी। एब्सोल्युटली देख रहे हो आप, पोटली इंडिकेटर ने क्यों नहीं बताया, क्योंकि 20 डेज का जो Moving Average है वो 50 डेज Moving Average के नीचे है। हो सकता है एक दो कैंडल और ग्रीन बने, ये इसको क्रॉस कर देगा, which will be a very good place to take a position. Why? तो ये एक Moving Average Crossover हो जाएगा और आप देखो 100 के चैनल से ये बहुत बढ़िया सपोर्ट लेता है। कुछ लोग बार-बार ये क्वेश्चन पोस्ट कर रहे हैं कि जो Swing Trading वाले वीडियो पे आपने जो चैनल सपोर्ट वाला जो वीडियो बनाया था उसके ऊपर कुछ और स्टॉक सजेस्ट कीजिए। देखो हम क्या सीख रहे हैं यहाँ पे, हम सीख रहे हैं कि How to catch a fish so that you can catch your own fishes. अगर मैं ही आपको सब बना के दूंगा तो फिर आपका एक्सपीरियंस नहीं होगा, आप, आप सीख नहीं पाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप ये चैनल्स को लगाएंगे आपको इजीली दिखेगा कि ये देखो स्टॉक हमेशा 100 से एक अच्छा सपोर्ट लेता है। आप देखो यहाँ पे इसने 50 से भी सपोर्ट लिया, लेकिन बहुत छोटे-छोटे स्विंग है। लेकिन जब ये 100 से सपोर्ट लेता है, ये देखो, उसके बाद वो 100 पे आता नहीं है वापस, देख रहे हो, इजीली आपको विजिबल है। फिर से हम दूसरी बातें करने लगे। Let's focus on turtle trading system. हम इसको हटा देते हैं। हमारे पोटली इंडिकेटर के according it's, it is not a breakout yet. ये ब्रेकआउट क्यों नहीं है वो हमने दूसरे इससे देख लिया, क्योंकि ये यहाँ पे अभी तक Moving Average राइट ऑर्डर में नहीं है। राइट ऑर्डर में आ जाते हैं, बिल्कुल लेना चाहिए। वैसे ब्रेकआउट बहुत पॉजिटिव है, अगर आप इसको देखोगे ना, यहाँ पे कोई भी डाइवर्जेंस नहीं दिख रहा आपको। ये ब्रेकआउट बहुत अच्छा है। मैं, मैं इतने लंबे कैंडल पे कभी-कभी ट्रेड नहीं लेता हूँ, आपकी कॉल है। Bharti Airtel पे आ जाते हैं अब हम। Bharti Airtel, ओहो, ये ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है। ये हमारे स्कैनर में क्यों आया है? क्योंकि जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाती जाएगी और एक बार जब ब्रेकआउट हुआ तो वो बार बार ब्रेकआउट होता ही रहेगा, राइट। ये एक्चुअली ब्रेकआउट ट्रेड करना था इस कैंडल पे जब ये 567 पे था। अब हमारा इंडिकेटर, तब अगर शायद स्कैनर आपने चलाया होता तो तब भी आया होता। तो ये जहां पे ब्रेकआउट हुआ ये स्टॉप लॉसेस थे, और अगर 567 के ब्रेकआउट पे हमने ट्रेड किया होता तो हमारा टारगेट होता 650। ये ऑलरेडी 637 पे थर्ड टारगेट को हिट कर गया। अब हमें ये ट्रेड नहीं करना, अब हमें वेट करना है जब नेक्स्ट टाइम ऐसा ब्रेकआउट आएगा। इसमें लास्ट टाइम इसमें देखो यहाँ ब्रेकआउट आया था, ठीक है। नेक्स्ट पे जाते हैं HDFC, HDFC very good, बहुत बढ़िया फ्रेश ब्रेकआउट दिख रहा है। लास्ट टाइम यहाँ ब्रेकआउट्स आए थे, देखो आप यहाँ पे वो ब्रेकआउट आया था, फिर चला और यहाँ पे फिर से आया। नेकेड आई से भी समझ आ रहा है कि 20 डेज के बाद ये, ये ब्रेकआउट हुआ, और अगर आप शायद 55 डेज करेंगे तो ये 55 डेज का ब्रेकआउट भी दिखेगा। बहुत बढ़िया ब्रेकआउट है। 2704 पे खरीदना है। उसके बाद पहला टारगेट है 2804, 2904 और 3005। 3000 से मेरे ख्याल से 2950 के आसपास ही निकल जाना बेहतर रहेगा। HDFC बहुत बड़ा स्टॉक है, इतनी बड़ी चाल देना मुश्किल होता है। ये देखो कोई डाइवर्जेंस नहीं दिख रहा है, यहाँ से यहाँ पे एक हल्का सा डाइवर्जेंस बनेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता है बन रहा है, क्योंकि जब तक यहाँ पे स्विंग का आरएसआई स्विंग हाई नहीं बनाता ना, वी कैन नॉट कंक्लूड कि ये डाइवर्जेंस है कि नहीं है। एक बार क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं एक बार इस, ओफो देखिए आप यहाँ पे Moving Average Crossover भी है जो और ज़्यादा कन्विक्शन ला रहा है। वॉल्यूम देखिए 50 डेज के Moving Average के वॉल्यूम से भी ज़्यादा है।
Moving average का क्रॉसओवर है, 100 से के चैनल को क्रॉस करके बाहर निकला है। 200, ये देखिए ये 200 Moving Average है, इसके भी ऊपर आया है, बहुत बढ़िया। मुझे तो ये ब्रेकआउट अच्छा लगता है। मार्केट कल क्या करता है ये सिर्फ मार्केट ही जानता है। देखो आप और मैं कोई नहीं है डिसाइड करने वाले, हम सिर्फ एक प्रोबेबिलिटी पे ट्रेड करते हैं, ठीक है। हो सकता है थोड़ा रिट्रेस कर जाए, इस लेवल तक रिट्रेस कर जाए, कर जाए तो कर जाए। हमारा स्टॉप लॉस कहाँ है? हमारा स्टॉप लॉस भी यहीं पे है। देखो हमारा पहला स्टॉप लॉस जहां पे हमें अपनी आधी क्वांटिटी निकाल देनी चाहिए। देखो अगर आप नए हो ना इस सिस्टम को लेकर, या कोई भी स्ट्रेटेजी है, कोई भी स्ट्रेटेजी, कोई भी स्ट्रेटेजी जब आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे होते हो ना, आप उसमें क्या करें, एक शेयर या दो शेयर खरीदें। जैसे मैं जनरली क्या करता हूँ, दो शेयर खरीद लेता हूँ। दो शेयर खरीदने से क्या होता है कि जैसे पहला स्टॉप लॉस हुआ तो मैंने एक शेयर बेच दिया, मैं दूसरा होल्ड किए हुए हूँ, मेरा कितना लॉस होगा, दो सौ रुपये का लॉस हो जाएगा, तीन सौ रुपये का लॉस होगा अगर, लेकिन मेरी स्ट्रेटेजी टेस्ट हो जाएगी। और जब मैं स्ट्रेटेजी को टेस्ट कर रहा हूँ तो मैं पैसा बनाने के बारे में नहीं सोच रहा हूँ, तो मैं अगर ये यहाँ पे भी गया तो मुझे दो सौ तीन सौ रुपये का प्रॉफिट होगा, लेकिन मेरे को एक कन्विक्शन बिल्ड होगा। और इस तरह से बार बार ट्रेड करने से ना मैं शायद जो Turtle Trading System है उसको और फर्दर रिफाइन कर पाऊंगा, जो मुझे समझ आता है, जो मेरे एक्सपीरियंस से मैं सीखूंगा। इसलिए आप है ना ऐसे ट्रेड नहीं करना जब तक कि आप इसको छः महीने तक बहुत अच्छी तरह से समझ ना लें सिस्टम। मैं मिनिमम सिक्स मंथ्स बोल रहा हूँ, लोग एक साल दो साल भी करते हैं। मैं सिक्स मंथ्स बोल रहा हूँ क्योंकि आपको एक रेडीमेड सिस्टम मिला है, वरना एक साल दो साल भी लोग एक ही स्ट्रेटेजी को टेस्ट करते रहते हैं डिफरेंट मार्केट कंडीशंस में। एक मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, प्लीज मुझे Twitter पे ना स्टॉक के चार्ट्स या स्टॉक के नाम ना भेजें। एक दोस्त ने तो मुझे छः साल स्टॉक्स की लिस्ट भेज दी कि इनमें देख के बताओ कि ये ब्रेकआउट सही है कि नहीं है। तो आप मुझे इस तरह से चार्ट भेजेंगे, मैं वो चार्ट नहीं देख पाऊंगा, और वो गलत है तरीका भी, क्योंकि देखो अगर आप चार्ट मुझे भेज देंगे तो then you are not learning on your own. और इस फील्ड में आप खुद और सिर्फ खुद ही लर्न कर सकते हैं, आपको कोई नहीं सिखा सकता है, सच बता रहा हूँ। इसी को अगर इसी को अगर मैं 55 डेज पे चेक करूँ ना, यानी कि सिस्टम 2 पे चार्ट देख के समझ आ रहा है कि सिस्टम 2 पे भी एक ब्रेकआउट होगा। सी सिस्टम 2 का स्टॉप लॉस यहाँ आ जाएगा क्योंकि लास्ट 20 डेज का लोएस्ट लो काउंट करेगा। ये लास्ट 20 डेज का लोएस्ट लो है, this is your stop loss. 2 into ATR stop loss वहीं रहेगा, वो नहीं चेंज हो रहा है। टारगेट्स हमने कैसे बनाए हुए हैं, 2 into ATR, four into ATR, six into ATR, तो वो भी चेंज नहीं हो रहे, बस हमारा स्टॉप लॉस चेंज हो जाएगा क्योंकि ये एक लंबे ड्यूरेशन का ब्रेकआउट है। इसी तरह आप हमारा दूसरा स्कैनर जो है 55 डेज वाला है, सिस्टम 2 वाला, वो भी चलाएं, स्टॉक्स को रिव्यू करें। प्रोसेस यही है, ट्रेड नहीं करें until unless you are fully confident.
और या फिर आपका अगर कोई टेक, अ, फाइनेंशियल एडवाइज़र है जिससे आप कंसल्टेंसी लेते हैं, आप उनसे डिस्कस करें और उसके बाद ही ट्रेड लें। देखो मैं, मैं सिर्फ एक प्रोसेस समझा रहा हूँ, यहाँ पे मैं कोई भी स्टॉक स्पेसिफिक रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। ये जो भी मैंने आज बताया इस, ये सब क्या है, एक प्रोसेस को समझाने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स लिए हमने, ठीक है। Thank you very much and very happy Independence Day in advance.